Hello everyone, welcome to Svaadhyaay. हमने आपका लेसन पढ़ा था class7th का lesson 10 Thomas Alva Edison. अब हम उसके question answers कर ले-, लेते हैं। सबसे पहले आपको लर्न दिस फ्रेजेस दे रखे हैं, उसके बाद आपको फिल इन द ब्लैंक्स दे रखे हैं। तो सबसे पहले में फिल करना है a lot of time, second में इन ऑर्डर टू, थर्ड में a large sum of money, fourth में टॉकिंग मशीन, फिफ्थ में फिल करना है टर्नड ऑफ। इसके बाद आपको Question answers दे रखे हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है what was young Tom doing one day, why was he doing so. Young Tom जो थे वो क्या कर रहे थे एक, एक दिन और वो क्यों ऐसा कर रहे थे। तो इसका आंसर है one day young Tom was trying to find out if he could hatch eggs. एक दिन जो टॉम जब वो छोटे थे, यंग टॉम जो थे वो क्या कर रहे थे, वो ये पता लगाने की कोशिश कर रहे थे कि वो अंडे को, अ, फोड़ सकते हैं या नहीं, अंडे को हैच कर सकते हैं या नहीं। अ, अंडे को हैच करना यानी अंडा जब अपने आप, अ, निकल जाता है, अंडा जब अपने आप फूट जाता है तो उसको हैच कर सकते हैं, हैं या नहीं। He had learn from his father that a duck sits on its egg and hatches them. क्योंकि उन्होंने अपने फादर से सीखा था कि जो डक है वो अंडे पर बैठती है, उसे गर्म करती है, जिससे अंडा जो है वो पक जाता है, वो हैच हो जाता है। वैसे ही वो भी अंडे को ऐसे पकाने की कोशिश कर रहे थे। Having been much bigger than a duck he felt sure that he could also sit on ducks eggs and hatch them. क्योंकि उन्हें ऐसा लगता था कि डक तो बहुत छोटी सी होती है, वो तो उनसे और भी बड़े हैं, तो शायद वो आसानी से, अ, एग को हैच कर सकते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है when did Tom start his experiments. Tom जो थे उन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट्स करना कब स्टार्ट कर दिया था। तो इसका आंसर है at the age of 8। जब वो 8 साल के थे तभी उन्होंने अलग-अलग एक्सपेरिमेंट्स करना स्टार्ट कर दिए थे। He has set up his own laboratory by that time. यहाँ तक कि जब वो 8 साल के थे तभी उन्होंने अपनी खुद की लेबोरेटरी भी बना ली थी। थर्ड क्वेश्चन है why did young Edison lose many of his job. जब एडिसन जब, अ, यंग थे, यानी जब एडिसन जब जवान थे, जब उनकी ज़्यादा एज नहीं हुई थी, तब उन्होंने बहुत सारी जॉब्स क्यों खोई थी। तो इसका आंसर है young Edison spend a lot of time experimenting with a view to finding out new things. क्योंकि वो बहुत सारा समय अलग-अलग चीज़ों के बारे में पता लगाने के लिए, अलग-अलग चीज़ों के बारे में एक्सपेरिमेंट करने में ही वो, अ, लगा देते थे। But his employees felt that he was wasting his time. लेकिन उनके एम्प्लॉयज़ को ऐसा लगता था, जो भी उनको जॉब पर रखता था, उन्हें ऐसा लगता था कि वो अपने टाइम को वेस्ट कर रहे हैं, वो काम नहीं कर रहे हैं। They could not tolerate it, वो, अ, इसको सहन नहीं कर पा रहे थे, अ, इसीलिए वो, अ, सभी लोग एडिसन को जॉब से निकाल दिया करते थे। इसीलिए, अ, एडिसन ने बहुत सारी जॉब्स खोई थी जब वो, अ, बहुत ज-, जवान थे, जब वो यंग थे। अ, क्वेश्चन फोर्थ है what was Edison first important invention. Edison जो था उनका सबसे पहला इंपॉर्टेंट एडी-, इन्वेंशन कौन सा था? तो इसका आंसर है Edison's first important invention was a machine for sending messages. उन्होंने एक मशीन बनाई थी जो कि मैसेजेस सेंड करती थी। In those days only one message could be send along a wire at a time. उस वक्त क्या होता था कि एक जो मशीन थी मैसेज सेंड करने की, उसमें वायर की वजह से केवल एक ही, एक समय पर एक ही मैसेज को सेंड कर सकते थे। एडिसन ने एक ऐसे Edison invented made invention made it possible to send a number of messages at the same time. तो उन्होंने एक ऐसी मशीन बना दी थी जो कि एक समय पर एक से ज़्यादा मैसेज भी सेंड कर सकती थी। फिफ्थ क्वेश्चन है how did Edison get the money he needed for starting a laboratory and factory. उन्हें जो लेबोरेटरी बनानी थी, उन्हें जो फैक्ट्री बनानी थी अपने एक्सपेरिमेंट करने के लिए, उससे वो बनाने के लिए उन्हें पैसे कहाँ से मिले? तो इसका आंसर है a patent general named Lefferts bought Edison new machine. Six question है what is a talking machine, what is a talkie. Talking machine क्या होती है और टॉकी क्या है? तो a talking machine is one that can talk. Talking machine क्या थी जो कि बात कर सकती है। The modern gramophone is simply an improvement in this talking machine. जो मॉडर्न ग्रामाफोन जो होता है वही एक तरीके से एक इम्प्रूवमेंट है इसी टॉकिंग मशीन का। A talkie is a talking picture, this is a modern cinema. Talkie क्या होती है? एक टॉकिंग पिक्चर होती है, मतलब जो बात कर सकती है जो पिक्चर, जैसे जो मूवीज़ वगैरह हम देखते हैं, मॉडर्न सिनेमा जो देखते हैं, उसमें हम एक पिक्चर को बात करते हुए देख लेते हैं, वैसे ही टॉकी जो है वो टॉकिंग पिक्चर है। क्वेश्चन सेवेंथ है why did the American turn off their electric lights for a while when Edison died. जब एडिसन की मृत्यु हो गई थी तो सारे जो अमेरिका के हाउस होल्ड थे, अमेरिका के जितने भी घर थे, वहाँ पर इलेक्ट्रिक लाइट बंद कर दी थी। तो क्यों करी थी? तो इसका आंसर है Edison has invented the electric light. क्यों बंद कर दी थी? क्योंकि एडिसन ने ही इलेक्ट्रिक लाइट का इन्वेंशन किया था। देयरफॉर when Edison die, इसीलिए जब एडिसन की मृत्यु हुई, the American turn off their electric light. American जितने भी घर थे उन्होंने अपनी घर की इलेक्ट्रिक लाइट्स बंद कर दी थी थोड़ा कुछ समय के लिए, for a while as a mark of respect. क्या दिखाने के लिए? अपनी रिस्पेक्ट दर्शाने के लिए, जो भी जो एडिसन जो कि एक वंडरफुल इन्वेंटर थे, उनके प्रति अपनी रिस्पेक्ट दिखाने के लिए उन, उन्होंने कुछ समय के लिए लाइट बंद कर दी थी। बी वाले में आपको read the following sentences and tick true and false, आपको ट्रू एंड False करना है। तो सबसे पहला है ट्रू, सेकंड है False, थर्ड है ट्रू, फोर्थ है False और फिर फिफ्थ है ट्रू एंड सिक्स्थ है False. इसके बाद आपको um, कुछ दे रखा है पर्सन हु हेल्प समबडी, जिसको क्या बोलते हैं हम असिस्टेंट बोलते हैं। तो वैसे ही आपको पता लगाना है a person who has invented something, उसको क्या बोलते हैं? तो इसको इन्वेंटर बोलते हैं। थर्ड है thin wire that produces light when the electricity passes through it, उसको क्या बोलते हैं? तो फिलामेंट बोलते हैं। फोर्थ है scientific test that is carried out to gain new knowledge, तो बहुत सारे टेस्ट करे जाते हैं नई नई नॉलेज सीखने के लिए, तो उसको क्या बोलते हैं? एक्सपेरिमेंट बोलते हैं। To a very high degree को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? तो एक्सट्रीम बोलते हैं।
Machine that produces writing similar to print, जो मशीन प्रिंट की तरह जो राइटिंग एक सेम निकालती है उसको क्या बोलते हैं? तो टाइपराइटर बोलते हैं। A person who gives somebody a job to do for payment, जो पर्सन किसी को जॉब देता है उसको क्या बोलते हैं? तो एम्प्लॉयर बोलते हैं। इसके बाद आपको use the following words in a sentence given below. आपको uh, कुछ वर्ड्स दे रखे हैं और आपको फिल ब्लैंक्स में फिल करना है। तो सबसे पहले ब्लैंक में फिल करेंगे टेलीफोन ऑपरेटर, सेकंड में फिल करना है मैसेजेस, थर्ड में फिल करना है रिस्पेक्ट, फोर्थ में फिल करना है इंटेलिजेंस एंड फिफ्थ में फिल करना है experiment. Next grammar and use में आपको कुछ वर्ब दे रखे हैं, आपको उनका नाउन फॉर्म लिखना है, साथ में उसका मतलब भी लिखना है। तो दो जो है सफ़र और ड्राइव वो आपको सॉल्व करा हुआ है and rest of the them मैंने यहाँ पर सॉल्व करके लिख रखे हैं, आप लिख सकते हैं। उसके बाद बी वाला है write ten meaningful sentences from this table. आपको एक टेबल दे रखा है, उसमें से आपको दस मीनिंगफुल सेंटेंसेस लिखने हैं। तो ये दस मीनिंगफुल सेंटेंसेस मैंने यहाँ नीचे लिख रखे हैं, आप लिख सकते हैं। उसके बाद सी वाला क्वेश्चन है rearrange the word in a following sentence and rewrite them to make meaningful sentences. आपको कैसे तो भी वर्ड्स दे रखे हैं, आपको जमा कर एक मीनिंगफुल सेंटेंसेस में कन्वर्ट करना है। तो फर्स्ट का बनेगा Edison lost many jobs, second का बनेगा what is the bat, third का बनेगा Edison worked hard till the very end of his life, fourth का बनेगा how lucky was your father, fifth का बनेगा I am very surprised. अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो please subscribe to the channel and drop me a like. और अगर आपके कोई भी क्वेरीज हो, कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। Thanks for watching, have a nice day.